डियर लर्नर्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Jecinta Kerketta की famous poem time for civilization to die. यह पोएम कोविड पीरियड के दौरान लिखी गई और 2021 में पब्लिश की गई। इस पोएम को Jecinta Kerketta ने hindi में लिखा था, लेकिन इसको इंग्लिश में Rajinder Negi ने ट्रांसलेट किया है, क्योंकि Jecinta Kerketta तो hindi पोएटेस हैं। तो गाइज पहले पोएम के इंट्रोडक्शन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद पोएम को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे। तो यह पोएम कोविड पीरियड के समय लिखी गई। कोविड पीरियड के दौरान आदमी मरने लगे थे, उनकी लाशें नदियों में फेंकी जा रही थीं, जिसकी वजह से नदियां प्रदूषित हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि नदियां और सिविलाइजेशन दोनों समाप्त होने के कगार पर हैं। तो उसी समय का पोएट ने इस पोएम में वर्णन किया है। इस पोएम का टाइटल है time for civilizations to die, अर्थात सभ्यताओं के खत्म होने का समय। मेनी रिवर्स डाइड, बहुत सी नदियां मर गईं। Due to lack of oxygen, oxygen की कमी से, अर्थात ऑक्सीजन की कमी से बहुत सी नदियां समाप्त हो गईं। बट नोबडी पेड हीड, लेकिन किसी ने भी ध्यान नहीं दिया। टू their कॉर्प्सेज, उनकी लाशों पर, अर्थात मनुष्यों के लाशों पर। स्टिल फ्लोट फ्लोटिंग, जो कि अभी तैर रही हैं। इन द डेड वाटर, मृत पानी में। बहुत सी नदियां ऑक्सीजन की कमी से समाप्त हो गईं, लेकिन किसी ने भी मनुष्यों की लाशों पर ध्यान नहीं दिया, जो कि अभी भी मृत पानी में तैर रही हैं। डंपिंग, फेंकने से। ह्यूमन कॉर्प्सेज, मनुष्य के लाशों को। On the top of lifeless river, बेजान नदियों के ऊपर। Does not make anyone crimes wash, किसी के अपराध नहीं धुलते हैं। अवे इन द वाटर, पानी में, अर्थात बेजान नदियों के ऊपर मनुष्य के लाशों को फेंकने से किसी के अपराध पानी में नहीं धुलते हैं। दे ऑल कीप फ्लोटिंग, वे सभी तैरते रहते हैं। लाइक विथ द रिवर्स, जैसे नदियां तैरती हैं। ह्यूमन बॉडीज, अर्थात मनुष्य की लाशें, आर स्टिल फ्लोटिंग, अभी भी तैर रही हैं। इन द डेड वाटर्स, मृत पानी में, अर्थात मनुष्य की लाशें अभी भी मृत पानी में तैर रही हैं। यदि ऐसा ही चलता रहा तो वन डे, एक दिन ऐसा आएगा, व्हेन ऑल रिवर्स डाई, जब सभी नदियां मर जाएंगी, समाप्त हो जाएंगी। Due to the lack of oxygen, oxygen की कमी से। Then in the dead rivers, तो मृत नदियों में, विल देयर बी स्केलेटन्स, कंकाल, ऑफ सिविलाइजेशन, सभ्यताओं के, ए फ्लोट, तैरते रहेंगे।
अर्थात जब सभी नदियां मर जाएंगी तो मृत नदियों में सभ्यताओं के कंकाल तैरते रहेंगे। अर्थात इस लाइन में पोएटेस बताना चाहती हैं कि जब नदियां नहीं रहेंगी तो सभ्यताओं का भी अस्तित्व समाप्त हो जाएगा, उनका कोई अस्तित्व नहीं रह जाएगा। रिवर्स नो, नदियां जानती हैं, when they die, कि जब वे समाप्त होती हैं तो civilization are not far behind, तो सभ्यताएं भी बहुत पीछे नहीं होती हैं। अर्थात नदियां जानती हैं कि जब वे समाप्त होती हैं तो कुछ ही समय बाद सभ्यताओं का भी अंत हो जाता है। गाइज मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर बिल्कुल नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों।